नेक्स्ट टॉपिक है Crystallization. Crystallization किस तरह का टेक्निक होता है? Crystallization जो है वो एक प्यूरिफिकेशन और सेपरेशन टेक्निक होता है, मेथड होता है। ये जो मेथड है Crystallization का, उसको हम यूज़ करते हैं to obtain large crystal of pure substances from their solutions. इसका क्या मीनिंग हुआ कि जो टेक्निक होता है Crystallization का, उससे हम क्या करते हैं, उससे हमें प्योर सब्सटेंस का लार्ज क्रिस्टल जो है वो ऑब्टेन होता है फ्रॉम their solution. उनके ही सोल्यूशन से हम प्योर सब्सटेंस के क्रिस्टल को ऑब्टेन कर पाते हैं by the process of crystallization. कैसे ऑब्टेन करते हैं ये हम बाद में एक एक्टिविटी से समझेंगे, ठीक है। तो जो Crystallization का प्रोसेस है वो एक तरह का Physical change होता है। इसमें Physical change कैसे होता है, जैसे मतलब कि यहाँ पर सिर्फ उस फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में चेंजेस हो रहा है, यहाँ पे कोई Chemical change नहीं हो रहा है, यहाँ पे कोई न्यू सब्सटेंस का फॉर्मेशन नहीं हो रहा है। यहाँ पे जो पहले जो हमारा जो सब्सटेंस था वही सब्सटेंस रहेगा, कोई नया सब्सटेंस का फॉर्मेशन यहाँ नहीं होगा। इसलिए जो जो Crystallization प्रोसेस है उसमें Physical change होता है, ठीक है। और जो Crystallization का प्रोसेस है वो यूज़ किया जाता है, they are use in the purification of salts from sea water. क्या करते हैं इस प्रोसेस से, जो सी वाटर में जो सॉल्ट प्रेजेंट होता है उससे इस टेक्निक की हेल्प से हम सेपरेट uh, कर पाते हैं। पहले सेपरेट करते हैं और उसके बाद प्यूरिफिकेशन का प्रोसेस होता है, ठीक है। और ये जो ये जो प्रोसेस है Crystallization का, ये एक बेटर टेक्निक है with comparison to evaporation technique. क्यों एस क्यों बेटर है, ये हमारा एक क्वेश्चन है कि जो Crystallization मेथड है वो क्यों बेटर होता है एवोपोरेशन टेक्निक से। तो इसका आंसर ये है कि Crystallization मेथड से हम क्या हम क्या कर पाते हैं, हम जो सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ होता है उसको हम रिमूव कर पाते हैं, लेकिन जो एवोपोरेशन टेक्निक होता है उससे हम सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ को सेपरेट नहीं कर पाते, रिमूव नहीं कर पाते हैं, ठीक है। एवोपोरेशन से भी जो एवोपोरेशन का जो प्रोसेस होता है उससे भी हम क्या करते हैं, जो सॉल्ट होता है उसको हम सेपरेट कर सकते हैं सी वाटर से, लेकिन जो क्रिस्टल उससे ऑब्टेन होता है वो काफ़ी स्मॉल होता है, वो हम क्लियरली देख भी नहीं पाते, वो विजिबल भी नहीं होता। इसलिए हम यूज़ करते हैं Crystallization टेक्निक को for the separation of salt from the sea water, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे एक्टिविटी के बारे में, the activity which is related to crystallization process. इस एक्टिविटी में क्या करना है, इस एक्टिविटी में सबसे पहले एक क्लीन कंटेनर लेना है, या फिर हम बोल सकते हैं एक क्लीन बीकर लेंगे।
और फिर इसमें हम वाटर ऐड करेंगे, about a cup full of water, ठीक है। वन कप ऑफ वाटर लेंगे और इसमें फिर ऐड करेंगे डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसका यहाँ पे डाइल्यूट फॉर्म लेना है और उस उसके कुछ ही ड्रॉप्स इसमें ऐड करने हैं, ठीक है। तो क्या हो गया, वाटर प्लस सल्फ्यूरिक एसिड के कुछ ड्रॉप्स। उसके बाद जो ये सोल्यूशन है वाटर का, इसको क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे। यहाँ से इसको हीट प्रोवाइड करेंगे, एक बर्नर की हेल्प से यहाँ पे हीट प्रोवाइड करेंगे। तो क्या होगा, जब हीट प्रोवाइड करेंगे तो सोल्यूशन जो है वो क्या हो जाएगा, वो गर्म हो जाएगा और फिर वो बॉयल होना शुरू हो जाएगा। यहाँ फिर हीट करने से जब बॉयल होगा फिर क्या करेंगे, उसमें ऐड करेंगे हम कॉपर सल्फेट का पाउडर, ठीक है। तो एडिंग कॉपर सल्फेट पाउडर, ठीक है, ऐड कर लिए। उसके बाद क्या है कि हम ऐड करते जाएंगे और साथ में स्टर करेंगे, मतलब उसको मिक्स करते जाएंगे, एक स्पेक्च एक स्पेक्चुला की हेल्प से उसको मिक्स करते जाएंगे, ठीक है, कि कोई लम्स का फॉर्मेशन ना हो, ठीक है। और फिर जब स्टर करेंगे और फिर ऐड करेंगे तो ये प्रोसेस कंटिन्यू रहेगा, तब तक हम ऐड करेंगे जब तक कि जो पाउडर है कॉपर सल्फेट का वो डिज़ोल्व हो रहा है तब तक उसको ऐड करेंगे। लेकिन जैसे ही डिज़ोल्व होना वो बंद हो जाएगा उस वाटर में तो फिर हम स्टॉप कर देंगे, फिर हम ऐड नहीं करेंगे, ठीक है, उस पाउडर को ऐड नहीं करेंगे। उसके बाद जो सोल्यूशन है उसको क्या करना है, उसको फ़िल्टर करना है। फ़िल्टर पेपर की हेल्प से उसको फ़िल्टर कर देंगे। फ़िल्टर करने के बाद सोल्यूशन को हम अलाउ करेंगे कि कूल हो जाए वो। जब कूल होगा तो उस सॉल्यूशन को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करेंगे और फिर हम ऑब्ज़र्व करेंगे, जो हमारा ऑब्जर्वेशन होगा उसको हम नोट डाउन करेंगे। तो क्या हम ऑब्जर्वेशन देखेंगे, क्या हम ऑब्जर्व करेंगे कि जो क्रिस्टल्स हैं कॉपर सल्फेट के वो ऑब्टेन हो गए हैं, ठीक है। तो यहाँ इस प्रोसेस में क्या हुआ कि हम क्रिस्टल्स को ऑब्टेन किए, क्रिस्टल ऑफ कॉपर सल्फेट को ऑब्टेन किए। तो यहाँ पे क्या हुआ कि कोई न्यू प्रोडक्ट जो है, कोई न्यू सब्सटेंस है, उसका कोई फॉर्मेशन नहीं हुआ, कोई न्यू प्रोडक्ट यहाँ पे बना नहीं। तो ये जो प्रोसेस हुआ ये एक तरह का Physical change हुआ। यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं हो रहा है, कोई Chemical change नहीं हो रहा है और कोई भी यहाँ पे इक्वेशन इन्वॉल्व नहीं हो रहा है। तो ये प्रोसेस जो है ये एक Physical change प्रोसेस है। तो एक बार हम फिर से रिपीट करते हैं स्टेप्स बाय स्टेप कि क्या हो रहा है यहाँ पे इस एक्टिविटी में। इस एक्टिविटी में हमने एक लिया एक क्लीन कंटेनर या बीकर, उसमें पहले ऐड करना है water, a cup of water, और फिर उसमें ऐड करेंगे डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, उसके कुछ ड्रॉप्स, और उसके बाद जो सोल्यूशन है उसको हीट करेंगे। हीट करेंगे तो वो बॉयल होना शुरू हो जाएगा। जब बॉयल होगा तो उसमें हम डालेंगे कॉपर सल्फेट के powder, powder of copper sulphate, और वो ऐड करते जाएंगे और उसको साथ साथ मिक्स करते जाएंगे, स्टर करते जाएंगे, ठीक है।
तब तक ऐड करेंगे जब तक कि वो उस वाटर, जो वाटर का जो सोल्यूशन है उसमें डिज़ोल्व हो रहा है तब तक ऐड करेंगे। जैसे ही वो डिज़ोल्व होना स्टॉप हो जाएगा तो हम कॉपर सल्फेट का जो पाउडर है उसको भी डालना स्टॉप कर देंगे, उसको और ऐड नहीं करेंगे। फिर क्या करेंगे, हम उसको फिल्टर कर देंगे। जो हमारा जो सोल्यूशन है जिसमें कॉपर सल्फेट डला हुआ है उसको हम आ, उसको हम क्या करेंगे, उसको फिल्टर करेंगे। फिल्टर करने के बाद जो सोल्यूशन है उसको कूल होने देंगे, डिस्टर्ब नहीं करेंगे। और फिर हम क्या ऑब्जर्व करेंगे कि जो क्रिस्टल होते हैं कॉपर सल्फेट के वो ऑब्टेन हो जाते हैं इस प्रोसेस से। ठीक है, तो ये Crystallization किस तरह का टेक्निक हुआ, इस टेक्निक से हमने क्या किया, हमने सेपरेट किया, क्रिस्टल को सेपरेट किया और क्या किया इस प्रोसेस में, हमने प्यूरिफिकेशन भी किया। तो यहाँ पर हमने लिखा है ना कि crystallization is a is a method जिसमें हम प्यूरिफिकेशन भी करते हैं और सेपरेशन भी करते हैं। और यहाँ पे जो ऑब्टेन हुआ, जो क्रिस्टल ऑब्टेन हो रहा है यहाँ पर, दैट इज कॉपर सल्फेट के जो क्रिस्टल ऑब्टेन हो रहे हैं वो लार्ज क्रिस्टल ऑब्टेन हो रहे हैं और उनका ये प्योर सब्सटेंस होता है। ठीक है, लेकिन अगर हम यहीं पे अगर एवोपरेशन प्रोसेस यूज़ करते तो उसमें जो क्रिस्टल ऑब्टेन होते हैं वो काफ़ी छोटे हैं होते हैं और प्योर भी नहीं होते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये जो टॉपिक है दैट इज़ Crystallization, ये लास्ट टॉपिक था हमारे चैप्टर का, वो कंप्लीट हो गया है। और मैं एक बार फिर से आपको बताना चाहूँगी Physical change और Chemical change के बारे में कि क्या बेसिक डिफरेंसेस हैं इन दोनों में। Physical change में क्या होता है कि जब किसी भी सब्सटेंस का फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में चेंजेस आ जाए तो उसको हम Physical change कहते हैं। Chemical change में क्या होता है, जब किसी भी सब्सटेंस के केमिकल प्रॉपर्टीज़ में चेंजेस आ जाए तो उसको हम Chemical change कहते हैं। Physical change में कोई न्यू सब्सटेंस का फॉर्मेशन नहीं होता है, लेकिन Chemical change में न्यू सब्सटेंस का फॉर्मेशन होता है, एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंस भी वहाँ पर बनते हैं। ठीक है, Physical change में कोई रिएक्शन नहीं होता, कोई वहाँ पे कोई केमिकल इक्वेशन नहीं इन्वॉल्व होता, लेकिन Chemical change में केमिकल रिएक्शन केमिकल रिएक्शन होता है और इसलिए केमिकल इक्वेशन भी होता है, इसलिए वहाँ उसको हम बोलते हैं Chemical change. ठीक है, Physical change में कोई हीट का प्रोडक्शन नहीं होता, कोई टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज नहीं होता। ठीक है, लेकिन Chemical change में हीट का भी प्रोडक्शन होता है, प्रोड्यूस होता है हीट, लाइट भी जनरेट होता है और इसलिए हम इसको बोलते हैं कि Chemical change हो रहा है यहाँ पर। ठीक है, तो ये बेसिक डिफरेंस है। और, और एक डिफरेंस और है कि जो Physical change है वो मोस्टली क्या होता है, वो रिवर्सिबल इन नेचर होता है, लेकिन Chemical change है वो इरिवर्सिबल इन नेचर है। एक बार जो सब्सटेंस, न्यू सब्सटेंस का फॉर्मेशन हो गया, उनको हम रिवर्ट नहीं कर सकते, उनको हम रिवर्स नहीं कर सकते, इसलिए इसको हम बोलते हैं कि Chemical change है ये, ठीक है। तो ये मैंने आपको बेसिक डिफरेंसेस बता दिए हैं Physical change में और Chemical change में क्या डिफरेंस होते हैं। और ये जो टॉपिक है हमारा वो कंप्लीट हो गया है और ये चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। और आप प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लीजिए।